तुला रासिवारो बिरस्पती वार का दिन 28 दिसंबर इंद्रियोग में पुनवर्शू नच्छत्र में जब दिन की सुर्वात होगी उस समय बिरस्पती आपकी कुनली के सत्तम भाव में गोचर करेगा बिरस्पती चंद्रमा के लाबस्थान में होगा और चंद्रमा आपकी कुनली के भाग्यस्थान में गोचर करेगा आपकी कुनली के धन भाव पर लगने सुक्र का गोचर होगा और प्राक्रमस्थान में मंगल भुद्ध सुर्ज की उक्ती होगी दो परकार के योग आपकी कुनली के प्राक्रम भाव में बनेंगे पहला मंगल सुर्ज का आदित मंगल योगे और दुसरा मंगल बुद्ध सुर्ज का त्रिगरही राज योगे जिसकी द्रिष्टी आपकी कुनली के भाग्य भाव पर होगा जहां चंदर्मा विराजमान है वहीं आपकी कुनली में सनी पंचम भाव में गोचर करेंगे रावु छठे भाव में और कीतु का गोचर द्वादस में होगा इंद्रियोग है गुरु पुसियोग सर्वासिधी अम्रिश सिद्धी आज का दिन तो आपके लिए बड़ा भाग्य साली दिन है भगवान विरस्पती का सिर्वाद धन वैभव सुख लच्मी का बाद से भाग्य धन और खुसाली आपकी जीवन में तरक्की उनती सुभ समचार की प्राप्ती होगी पुनवर्सुन चत्र का वि सिद्धी और आपके पैपाड नौकड़ी में तरक्की का योग बनता है, सवभग्य आपका अच्छा है जीवन के हर छेत्र में तरक्की देखने को मिलेगी, महत्तु कांच्छा आपकी पूरी होगी हर इच्छा आपकी पूरी होगी आज का दिन सुबदीन है भग्य साली य लोग बना रहा है तो तुला रासी वारो चलिए जांते हैं बिस्तार से आज का तुला रासी फल जाय स्रीराम जाय हनमान संकट से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकट मोचन करपानिधान जय हन्मान निश्चे प्रेम परतीत ते बिने करेश हन्मान तेहीं के कारज सकल सोबे सिद्ध करे हन्मान हन्मान जी आपको भग्य साली बनाए संकट से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकट मोचन करपानिधान जय हन्मान जय जय हन्मान बिरस्पती बार का दिन 28 दिसंबर इंद्रियोग में पुनवर्सू नचत्र में बिरस्पती के परभाव के साथ दिन की सुरवात ते आज इंद्र योग है पुनवर्सू नचत्र है और विरस्पती बरा प्रवल्टा से आपकी कुणली में गोचर कर रहा है चंद्रमा के लाबस्थान में विरस्पती का गोचर और मंगल सुर्ज के नमम पंचम योग बनाने वाला विरस्पती आज आपकी जीवन में सुभ फल परदान करेगा पुनवर्सुन अच्छत्र का विरस्पति सुभ होता है सुभता को बढ़ाता है प्राक्रम सकती सुख का योग बनाता है आज का दिन आपके लिए सुभ दिन है भग्य साली योग है क्योंकि आज ये बुद्ध की बदलती चाल और सुर्ज बुद्ध मंगल का तरी गही राज्योग बुद्ध का उदय होकर मारगी होना और आपकी कुणली में सनी का इस समय परभावसाली योग बनना क्योंकि आज इंद्रियोग में आपके जीवन में कुछ महत्पून काम पूरे होंगे इंद्रियोग में पुनवर्सुन अच्छत्र में बिरस्पति आ रलती चाल से समय आपके लिए सुब रहेगा आज लेन देन खड़ीदारी निवेस पर इसका असर देखने को मिलेगा खास करके आगे बढ़ने का उसर भी मिलेगा इसके अलाबा अगर आप कोई बड़ा काम करना चाहते हैं तो काम आपके सफल हो जाते हैं क्योंकि जब वि जीवन में बड़ा लाब होता है यानि कोई बड़ी सफलता आपको मिल जाती है और जो रोजगार ढून रहे हैं उनके जीवन में सुब समचार की प्राप्ती भी इसी योग में होती है आज सुर्ज मंगल का एक साथ गोचर करना और आपकी कुली में आदत्य मंगल योग का निर्मान यानि आज राजयोग के साथ सुब प्रदान करने वाला बिरस्पती आपकी जीवन में तरक्की 29 स्वभाग लेकर आया है अब आपकी जीवन में साहस भी बढ़ेंगे प्राक्रम भी बढ़ेगा कार्चेतर में तरक्की देखने को भी मिलेगी मान सम्मान की आपती का भी योग बन रहा है आप जितना मीनत करेंगे भाग उससे जादा आपको देगा आज आपकी स्थिती पहले से बिहतर होगी आज ये मंगल का सुर्ज के साथ गोचर करना साथी साथ बिरस्पती का चंद्रमा के लावस्थान में गोचर करना आपकी कुनली को और भ सामना करने की सकती भी आपके अंदर आ जाती है हर कार्श को पूरा करना और उत्साहित होकर बहतर परिणाम की प्राप्ती करना कर्म से धन से और भग्य से आज आप बड़े भग्य साली होंगे आज गुरू पुस्योग भी है सर्वासिध्धी अम्रिश सिध्धी योग भी है यानि आपकी जीवन की दिशा बदलने वाली है सामर्त आपकी जीवन में बढ़ने वाला है सिध्ध फल की प्राप्ती होने वाली है अब आपके जीवन में खुसिया भी बढ़ेगा सुख भी बढ़ेगा अपनी सक्ती से अपने प्राक्रम से जीवन में आप बहुत उनत्ती और सुख भी पाएंगे पुनवर सुनचत्र में, विरस्पती के परभाव से आपके जीवन में आकरसन बरता है, धन बल से युकता आपका जीवन होता है, समाज में मान परतिष्ठा बरते जाती है, और आज का दिन चार चरण में बैतीत होगा परतम चरण का स्वामी मंगल है, मंगल विरस्पती का मित्र है, गिरस्त जीवन और नौक्री का सुख देता है, जीवन में अनेक परकार का सुख भोगते हैं, और वैपार भी आपका अच्छा चलता है, डूते चरन का स्वामी सुख है, सुख्र के परभाव से आज आपकी जीवन में सुख वर एगा हर प्रकार के सुखों का भोग करेंगे तिरते चरन का स्वामी बुद्ध है बुद्धिस्य में सुर्च के साते गोचर कर रहा है जिसकी दसा में आपकी जीवन एचानक से पडिवर्तन भी होगा और आपके नौक्री बैपार में तरक्वी का रास्ता भी खुलेगा चतुर चरनका स्वामी चंद्रमा है यहीं चंद्रमा आपको धन्वल से युक्त बनाएगा क्योंकि चंद्रमा के लावस्थान में विरस्पती का गोचर है मंगल चंद्रमा को और भी जादा मजबूत बना रहा है परिवार में खुसियां बढ़ेगी बच्चों की तरकी देखने को मिलेगी आपकी जीवन में अनेक परकार के कार्ज संपन होंगे जो आपके जीवन की मुश्किलों को दूर करेगा भागे आज आप पर महरवान है धन मान यस की प्राप्ती और अपने जीवन में लाब तरकी स्वभागे का फल भी आप प्राप्त करेंगे इंद्रियोग में विरस्पती का परभाव हमेशा ही सुब होता है और इंद्रियोग में विरस्पती आपकी जीवन में आपके सपनों को साकार करते हैं आज का दिन अपने लच की प्राप्ती का दिन है सुख संतोस से जीवन में आगे बढ़ने का दिन है अच्छे काम करने से जीवन में खुसी और सुख पाने का दिन है और सफलता काम्यावी से जीवन के संकट पर विजय प्राप करने का दिन है आज इंद्रियोग पुनवर्सुन चत्र में विरस्पती और चंद्रमा के कारण अनेक परकार का सफलता आपको प्राप्त होगा एक नई सुर्वात भी आपके जीवन में संभव है जो आपको भग्य साली और सुखी बनाएगा सभी परकार के कारजे आपके पूरे होंगे सभी काम आपके सिद्ध होंगे अभिलासा की पूर्ती होगी और बड़ी उपलब्दी आप प्राप्त करेंगे सफलता काम्याबी लाप सम्रिद्धी प्राप्त करने का सुन्दर आउसर आपको मिलेगा क्योंकि विरस्पती के परभाव से दिन बड़ा सांदार है आज विरस्पती बार का दिन है आज आप केले के पेर में भगवान विस्नु का पूजा करें भगवान विस्नु के आसिर करेंगे परिशानी बाधा से आपको मुक्ती मिलेगी और भागे का सितारा भी चमकेगा आत्म विस्वास आपका जागेगा जीवन में धन भी कमाएंगे एक नई पहचान भी आपकी बनेगी और आज का दिन आपके लिए लापकारी दिन है तो केले के पेर में पीले धागे से हल्दी का गांट बांदें विरस्पती देव खुस होकर बर्दान देंगे सुब फल देंगे इच्छा को पूरा करेंगे नौकरी बैपार अच्छा चलेगा लाब होगा जीवन की मुस्किने दूर होगी सुब परिनाम मिलेंगे आप भागे साली है ओम विरस्पते नमा क जाब करें आपकी जीवन की दिशा भी बदलेगी आपका भागे भी चमके आज राहुकाल एक बचकर चालीस मिनट से दो बचकर अंठावन मिनट राहुकाल के दौरान किसी भी सुबकाम का सिरी गनेश ना करें दच्छिन दिशा की तरफ से दिन की सुरवात ना करें आपक बचकर 6 मिनट अभी जीत मुरत 12 बचकर 2 मिनट आपके लिए सुब होगा विरस्पती चंद्रमा का फरभाव है आप बड़े भागे साली है हनमान जी का दर्शन करे हनमान जी की पूजा करे जै स्री राम जै हनमान